नमस्कार मैं भावना साखला और आप देख रहे हैं न्यूज 18 हिंदी ओरिजनल्स दुनिया का सबसे उचाश्य मंदिर तुंगनाथ मंदिर 6-10 डिगरी तक जुका हुआ है हाल ही में ASI यानी भारतिय पुरातत्व सर्वेक्षन की स्टडी ने तुंगनाथ मंदिर को लेकर यह खुलासा किया है ASI के अनुसार तुंगनाथ मंदिर लगभग 5-6 डिगरी तक जुका हुआ है इसके अलावा परिसर में छोटी संवरक्षनाए 10 डिगरी तक जुकी हुई है जिसे लेकर ASI डिपार्टमेंट ने चिंता जताई है और केंद्र सरकार को अपनी स्टडी के नतीजे बताने के साथ ही मंदिर को संवरक्षित स्मारक में शामिल के जाने का सुझाओ भी दिया है आपको बता दे कि तुंगनाथ मंदिर गड़वाल हिमाले के रुद्र प्याग जिले में 12,800 फीट के उचाई पर स्थित है इसे दुनिया का सबसे उचा शिव मंदिर माना जाता है ये मंदिर पंच कैदार, तुंगनाथ, केदारनाथ, मध्य महेश्वर, रुद्रनाथ और कलपेश्वर में सबसे उचाई परिस्थ थे माना जाता है कि इस स्थान पर भगवान शंकर भुजा के रूप में विध्यमान है यहाँ भगवान भुलेनाथ की बुजाओं की विशेश पूजा की जाती है बताया जाता है कि इसे आठवी शताबदी में कत्यूरी शासकों ने बनवाया था लेकिन अब तुंगनाथ मंदिर अपने अस्तित्व के लिए लड़ रहा है मंदिर जरजर सती में है साथी ASI की स्टडी में 6-10 दिगरी तक जुका हुआ पाया गया है मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ASI की सिफारिशों के बाद सरकार ने तुंगनाथ मंदिर को राश्ट्रिय महत्व के समारक के रूप में घोशित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है तुंगनाथ मंदिर की शती को लेकर दहरादून सरकल के सुप्रिटेंडेंट और्कियोलोजिस्ट मनोच कुमार सपसेना ने बताया है कि सबसे पहले हम शती के मूल कारण का पता लगाएंगे अगर इसकी तुरंत मरम्मत की जा सकती है तो करेंगे इसके अलावा मंदिर के गहन रिक्षन के बाद एक विस्तरत कारिक्रम तैयार किया जाएगा A.S.I. को मंदिर के धसने की भी आशंका है A.S.I. का कहना है कि जरुरत पड़ी तो विशिशक्यों से विचार विमर्श कर शती ग्रस्त हिस्से को बदला जाएगा अभी के लिए एजेंसी ने मुख्य मंदिर के दिबारों पर ग्लास स्केल लगाएं हैं जिससे गती वीधी को मापा जा सके आपको बता दे कि तुंगिनाथ मंदिर बद्री केदार मंदिर समीती प्रशासन के अधीन है इस मामले में A.S.I. ने B.K.T.C. को पत्र भी भेजा है जिसका A.S.I. को कोई जवाब नहीं मिला है इस मामले में B.K.T.C. के अध्यक्ष अजेंद्र अजय ने एक नीजी मीडिया संस्थान को बताया ही इस मामले में B.K.T.C. की एक बोर्ड बैठक में चर्चा हुई थी जहां सभी हिदधार को ने A.S.I. के प्रस्ताव को घारिच कर दिया B.K.T.C. मंदिर को उसके मूल स्वरूप में बहाल करने में A.S.I. के सहता लेने के लिए तैयार है लेकिन यहाँ A.S.I. को मंदिर सौपे बिना करेंगे A.S.I. को जल्द ही हमारे फैसले के बारे में सुचित करेंगे A.S.I. और B.K.T.C. दोनों ही तुंगनाथ मंदिर में हो रही शती को लेकर जागरूख है लेकिन दोनों ही संसाओ के अपने अलग-अलग प्रस्ताव है उमीद है कि जल्द से जल्द दोनों संसाओ मिलकर मंदिर को सहिजने का काम करेंगे